पौराणिक कथा के अनुसार मद्र नामक एक देश पर अश्वपति नाम का राजा राज्य करता था। उसकी कोई संतान नहीं थी, जिस कारण वह हमेशा दुखी रहा करता था। एक बार उनके राज्य में एक बहुत ही पहुंचे हुए ऋषि महात्मा आए हुए थे। राजा ने उनका आदर सत्कार किया और उन्हें भोजन ग्रहण कराया। ऋषि महात्मा ने राजा से पूछा, हे राजन, तुम्हारे पास सब कुछ होते हुए भी तुम दुखी दिखाई देते हो, इसका क्या कारण है? तो राजा कहने लगा, हे मुनिवर, मेरे पास तो सब कुछ है, लेकिन मुझे एक बहुत बड़ा दुख है कि मुझे कोई भी संतान नहीं है। राजा की बात सुनकर ऋषि कहने लगे कि हे राजन, तुम और तुम्हारी पत्नी दोनों मिलकर हर साल जेठ अमावस्या का व्रत रखा करो, इससे तुम्हें संतान सुख अवश्य प्राप्त होगा। ऋषि के बताए अनुसार राजा और उनकी पत्नी ने मिलकर इस व्रत को किया। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर देवी सावित्री ने उन्हें सुंदर पुत्री होने का वरदान दिया। ठीक नौ महीने बाद ही राजा की पत्नी ने एक सुंदर कन्या को जन्म दिया। राजा ने अपनी कन्या का नाम सावित्री रखा। सावित्री जब धीरे धीरे बड़ी होकर विवाह के लायक हो गई तो राजा को अब उसके विवाह के लिए योग्य वर ढूंढने की चिंता सताने लगी। तब राजा ने सावित्री को मंत्रियों के साथ स्वयं वर ढूंढने के लिए भेज दिया। जंगल में सावित्री की मुलाकात द्युमत्सेन के पुत्र सत्यवान से हुई। सावित्री ने सत्यवान को पहली ही नजर में अपने पति के रूप में वर्ण कर लिया। ऋषि नारद ने सावित्री के पिता अश्वपति को बताया कि सत्यवान गुणवान, धर्मात्मा और बलवान है, लेकिन उसकी आयु बहुत कम है। जब सावित्री अपने पति का वर्ण कर अपने घर, अपने महल में वापस पहुंची तो देखा कि वहां पर पहले से ही नारद मुनि पधारे हुए हैं। उधर महल में पहुंचकर सावित्री ने अपने पिता को अपना मनपसंद वर चुनने की बात बता दी, लेकिन नारद मुनि पहले से ही उनके पिता को सारी बात से अवगत करा चुके थे। तब राजा अपनी पुत्री को समझाने लगे कि पुत्री, सत्यवान गुणवान, धर्मात्मा और बलवान है, लेकिन उनकी आयु बहुत कम है। ऐसे में तुम्हारा उनके साथ विवाह करना कतई उचित नहीं है। माता पिता ने सावित्री को बहुत समझाया, लेकिन सावित्री अपने धर्म और अपने वचन से पीछे नहीं हटी। आखिरकार राजा को झुकना पड़ा। इस प्रकार सावित्री का विवाह सत्यवान के साथ हो गया। विवाह करने के बाद सावित्री राजमहल छोड़कर सत्यवान के साथ जंगल की कुटिया में रहने लगी। सावित्री ने पत्नी धर्म पूरी निष्ठा से निभाया। वह जंगल में रहकर अपने अंधे सास ससुर की सेवा करती थी और अपने पति के साथ प्रेम से रहती थी। सत्यवान सावित्री के विवाह का एक वर्ष पूरा होने को आया। साथ ही सत्यवान की मृत्यु का समय भी निकट आ पहुंचा। सत्यवान अल्पायु है, इसके बारे में सभी जानते थे और नारद जी ने सत्यवान की मृत्यु के दिन के बारे में भी सावित्री को बता दिया था। सत्यवान की मृत्यु के ठीक तीन दिन पहले से ही सावित्री ने भोजन पानी का त्याग कर दिया था और उपवास रखने लगी थी। सत्यवान की मृत्यु के पहले ही सावित्री व्रत, उपवास और पितरों का भी पूजन करने लगी थी।
हर दिन की तरह अपनी मृत्यु वाले दिन भी सत्यवान लकड़ी काटने के लिए जंगल को गए। सावित्री भी उनके साथ गई, लेकिन जैसे ही सत्यवान लकड़ी काटने के लिए पेड़ पर चढ़े तो उनके सिर में भयंकर पीड़ा हुई और उन्हें चक्कर आ गया। तब सावित्री अपनी गोद में अपने पति सत्यवान का सिर रखकर सहलाने लगी। जिस पेड़ के नीचे वो बैठी थी वो एक वटवृक्ष था। तभी वहां पर यमराज आ गए और सत्यवान के प्राणों को अपने साथ लेकर जाने लगे, लेकिन सावित्री भी यमराज के पीछे पीछे चल पड़ी। यमराज के मना करने पर सावित्री नहीं मानी। सावित्री कहने लगी, प्रभु, जहां मेरे पति जाएंगे मैं भी वहीं जाऊंगी। सावित्री बार बार समझाने पर भी नहीं मानी और हर बार यमराज के मना करने पर भी उनके पीछे पीछे चलती रही। सावित्री की इस प्रकार निष्ठा और पति परायणता देखकर यमराज कहने लगे कि देवी, मैं इस समय तुम्हारे पति के प्राणों को लेकर जा रहा हूँ और जिस लोक में मैं जाऊंगा उस लोक में कोई भी जीवित व्यक्ति प्रवेश नहीं कर सकता, इसलिए तुम वापस लौट जाओ। इस प्रकार यमराज ने तीन बार सावित्री को समझाया, लेकिन सावित्री नहीं मानी और वे पीछे पीछे चलती चली गई। तब सावित्री की हठ और पतिपरायणता देखकर यमराज कहने लगे कि देवी, आप धन्य हैं। सत्यवान को छोड़कर यमराज ने सावित्री से तीन वरदान मांगने के लिए कहा। तो पहले वरदान में सावित्री ने अपने अंधे सास ससुर की आंखों की ज्योति मांगी। यमराज ने सास ससुर को दिव्य ज्योति दे दी। दूसरे वरदान में सावित्री ने अपने वनवासी सास ससुर का राज्य वापस मांग लिया। यमराज ने वो भी दे दिया। दो वरदान देने के बाद जब यमराज सत्यवान के प्राणों को लेकर आगे बढ़े तो सावित्री फिर से पीछे पीछे चलने लगी। सावित्री को अपने पीछे आता देखकर यमराज ने उनसे कहा कि देवी, मैं तुम्हें पहले ही दो वर दे चुका हूँ, अब तुम वापस घर लौट जाओ। लेकिन सावित्री नहीं मानी, अपनी जिद पर अड़ी रही। जैसे ही यमराज आगे बढ़ते सावित्री भी उनके पीछे पीछे चलने लगती। तब विवश होकर यमराज ने सावित्री से कहा कि मांगो, क्या मांगती हो? तब अपने तीसरे वरदान में सावित्री ने सौ पुत्रों की मां और सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद मांगा। यमराज ने बिना विचारे ये वरदान भी सावित्री को दे दिया। तब सावित्री कहने लगी कि हे प्रभु, मैं एक पतिव्रता पत्नी हूँ और आपने मुझे अभी अभी पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया है। अपने दिए हुए वरदान के अनुसार हे धर्मराज, अब आप मेरे पति के प्राणों को नहीं ले जा सकते। सावित्री की बातों को सुनते ही यमराज को ध्यान आया कि उन्होंने अनजाने में ही सावित्री को सौभाग्यवती और सौ पुत्रों की मां होने का आशीर्वाद दिया है, जिसके कारण यमराज को सत्यवान के प्राण वापस करने पड़े। सत्यवान के प्राणों को वापस करते ही सावित्री ने वापस जाकर उस वृक्ष के नीचे देखा जहां सत्यवान का मृत शरीर पड़ा हुआ था। उस जगह पर सत्यवान जीवित अवस्था में बैठे हुए थे और सावित्री के सास ससुर की नेत्रों की ज्योति भी वापस आ गई थी और उनका खोया हुआ राज्य भी उन्हें वापस मिल चुका था।